नमस्कार। वो अपने यहाँ पर एक कहावत है कि दूध का जला छाछ को भी फूंक मार कर पीता है। मगर बात वो है कि गर्म तो दूध था, छाछ नहीं, फिर क्यों इतना ड्रामा हो रहा? ये चीज़ रिलेटेबल है ओ एम जी टू जिसका एक टीज़र रिलीज़ हुआ है, बट दिक्कत ये है कि सेंसर बोर्ड ने उस मूवी को बैन कर दिया है, रिलीज़ होने से रोक दिया है। क्यों? क्योंकि उसमें बताए जा रहे हैं कि कुछ ऐसी बातें हैं जो नहीं होनी चाहिए। भगवान की मूवी में सेक्स एजुकेशन का क्या काम? दूसरी चीज़ है कि पहले ये बात हो रही थी कि भाई ओ एम जी वन जो पार्ट है वो अगर इस टाइम पर रिलीज़ हो तो इतना बखेड़ा खड़ा हो जाए, क्योंकि पहले लोग जाने देते थे, लेकिन अब लोग खड़े होते हैं अगर उनके भगवान के बारे में कोई कहता है। पर बात यह है कि सोच रहे थे कि अब ओ एम जी टू कैसे बनाएंगे, ओ एम जी इतना अच्छा सिक्वल है कि ओ एम जी पहले वाली काफ़ी हिट हुई थी तो टू तो बनानी ही है मेकर्स को, प्रोड्यूसर्स को पैसा चाहिए, बट कैसे कि कंट्रोवर्सी भी ना हो और पैसा दिया जाए। तो उन्होंने सोचा कि पिछली बार तो एक बंदा था, वो एक नास्तिक था, उसके लिए भगवान थे, अब की बार हम आस्तिक बंदे के साथ भगवान को जोड़ेंगे, जिसके बाद पब्लिक जो है वो भी खुशी खुशी देख लेगी और हमारा पैसा भी बन जाएगा। उसमें उन्होंने ये ध्यान नहीं दिया कि हमें भगवान की इज्जत भी करनी होती है। किस तरीके से डायलॉग्स लिखे गए जो बता रहे हैं कि जो शिवजी भगवान के डायलॉग्स, जो अक्षय कुमार के डायलॉग्स हैं, वो काफ़ी, उनका जो स्तर है वो काफ़ी कम है। मतलब जिस तरीके से मैं बताऊं तो आदि पुरुष में जैसे हनुमान भगवान के बना रखे थे कि जलेगी भी तेरे बाप की एंड ऑल that, जो कि हमारे भगवान, हम सोच भी नहीं सकते यार कि हमारे भगवान कभी ऐसे शब्द इस्तेमाल करेंगे। पर बात यह है कि क्या जो अब सेंसर बोर्ड ने किया है, जो रोकी है अभी मूवी, क्या वो सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामा है जिस तरीके से आदि पुरुष को रोका था तो उस मतलब छोटी चीज़ों को बड़ा बना रही है, या हर मूवी की अब इतनी हिम्मत होने लगी है कि वो हमारे भगवानों को टारगेट कर सके। अगर ये हिम्मत होती है तो जाहिर सी बात है हमें उन चीज़ों का बॉयकॉट करना चाहिए। बट अगर सिर्फ ये आदि पुरुष के फ्लॉप और उसके खिलाफ लोगों की आवाज़ की वजह से ये सब हो रहा है और मूवी अच्छी है, तो इसका मतलब ये है कि हमें अच्छी मूवी नहीं दिखाई जा रही है, सेंसर बोर्ड जो है वो डर रहा है। पर बात ये है कि जो बातें अंदर से आ रही हैं कि ये जो सेक्स एजुकेशन के बारे में, मूवी के बारे में बताया गया है, इंटीमेट सीन्स आए हैं भगवान की मूवी में, तो इसके बाद जो मंदिरों के पुजारी हैं वो भी अब खुलकर सामने आने लगे, वो भी अक्षय कुमार का विरोध कर रहे हैं। पर बात यह है कि अगर ये चीज़ है कि ओ एम जी टू में ऐसे ऐसे सेंटेंसेस हैं, तो मेन क्वेश्चन ये है कि इन एक्टर्स, प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स कम से कम सौ लोग होते हैं वहाँ, क्या उनमें से एक की भी इतनी हिम्मत नहीं थी या इतनी समझ नहीं थी कि उसमें जो गलत है उसके खिलाफ बोलें, उसमें जो गलत है वो बताएं? क्योंकि वही बात है ना कि सेंसर बोर्ड के भी लोग हैं और नॉर्मल लोग शूटिंग के टाइम में भी रहते हैं, तो उनको ये नहीं पता क्या कि क्या गलत है क्या सही है। और अक्षय कुमार खुद राइटिस्ट माने जाते हैं, भगवान को मानते हैं, हालांकि शिव जी के बारे में वो पहले कहते हैं कि जो हम दूध चढ़ाते हैं वो नहीं चढ़ाना चाहिए बाकी सब, पर बात यह है कि वो भी एक तरीके से राइटिस्ट हैं, तो क्या वो राइटिस्ट सिर्फ और सिर्फ अपनी मूवी के लिए फ़ायदा उठाने के लिए बने थे?
क्या वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिक्स में अपना हाथ आजमाने के लिए बने थे? उन्हें कोई मतलब नहीं है कि हमारे भगवानों को मूवी और इन सब में कैसे दिखाया जा रहा है। अगर नहीं है तो डेफिनेटली we should boycott it. अब दूसरी बात आती है कि अगर इस मूवी में इतना कुछ नहीं है और ये सिर्फ और सिर्फ आदि पुरुष की वजह से है, तो तो मेरे हिसाब से सेंसर बोर्ड को ही हटा देना चाहिए। क्योंकि Pankaj Tripathi जी अभी कह रहे थे कि जब मूवी आएगी तो लोग देखना कि उसमें ऐसा कुछ नहीं है, उसमें सही चीज़ें हैं, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिससे किसी का धर्म, किसी के धर्म को ठेस पहुँचे। तो अगर ऐसा है और आदि पुरुष के जो रिव्यूज़ थे उसकी वजह से सेंसर बोर्ड ऐसा कर रहा है तो काफ़ी घटिया बात है। बट क्या है क्या नहीं, आगे किस तरीके से किस करवट ऊँट बैठता है, उसके लिए देखते रहिए हमारा चैनल।